से आशीर्वाद का भी याचना करूँगा कि भगवान के प्रसन्नता के लिए इस पे चर्चा किया जाए, और सबसे बड़ी बात है जो चर्चा किया जाए उसको जीवन में अपने उतार पाऊँ मैं, ये सबसे बड़ी बात है। चट से हम बोल देते हैं कहीं भी कुछ भी, लेकिन अपने जीवन में जब उतारने की बारी आती है तो हो नहीं पाता है। तो आप लोगों की प्रसन्नता के लिए और अपने जीवन में उतारने के लिए इसको हम चर्चा करें। तो क्या चल रहा है srimad bhagwatam, ये वैष्णव पर ये मैं इसलिए लिया कि जो इसमें श्लोक में आज आएगा चीज़, तो वो जब तक किसी वैष्णव का कृपा नहीं होता, बिना महत्पाद रजोभिषेकम निष्किंचनानम न वृणीत यावत। सुंदर ये प्रसंग चल रहा है, जैसा कि आप लोग कई क्लासों से सुन रहे होंगे। जब आठवां संतान उत्पन्न होता है माता देवकी को, पहले तो सातवां को जब संकर्षण, जब वो ट्रांसफ़र कर देती हैं योग माया, तो हल्ला हो जाता है कि भाई गर्भपात हो गया, गर्भपात हो गया। सारे लोग यही डाउट कर रहे होते हैं, अरे kans ही मरवा दिया होगा, है ही पापी आदमी, जब छः को मार सकता है तो एक और को क्या दिक्कत है मारने में। तो ऐसे लोग उस पर डाउट कर रहे होते हैं। आठवां गर्भ ज्यों जन्म लेता है त्यों ही अब जब बदला बदली हो जाता है, ट्रांसफ़र हो जाता है। इसके बाद फिर जो पुत्री आई होती हैं मैया यशोदा के यहाँ से, तो रोना चालू करती हैं, तो त्यों सबका नींद खुल जाता है अचानक से, जितने भी प्रहर प्रहरी थे, और जाके साहब को इन्फॉर्म करते हैं कि भाई जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे वो घड़ी आ गई है, अब इतने साल से आठवां गर्भ का इंतज़ार कर रहे थे, चलिए चलिए। वो आधी रात को बिल्कुल भागता हुआ जा रहा है, बिल्कुल इतना तेज़ी से भागता हुआ जा रहा है, बिल्कुल उसका उतरी गिर गया, कपड़े खुल रहे हैं, लेकिन कोई बाल वाल है उसका भी बिखरा हुआ है, रात में सो रहा था वो भी, किसी चीज़ का कोई भी एक क्षण भी बस युगायितम निवेशन हो रहा था, उसको वेट नहीं किया जा रहा था। भागते हुए गया, उठाया, छीन, उठाया क्या छीन लिया, और बिल्कुल रो रही है, बिलख रही है माता देवकी की, अरे ये तो कोई लड़का नहीं है, तो लड़की है, तुम इतने बड़े राजा हो, इतने बड़े सूरवीर हो, लड़की मारोगे तुम्हारा बेइज्जती हो जाएगा। कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बेइज्जती हो रहा है होने दो। तुरंत लिया, उठा करके पटका, और वो हवा में ही उड़ गई। और जे हवा में उड़ करके बिल्कुल साक्षात अष्टभुजी दुर्गा के रूप में जब वो बोलने लगी, और जो kans महाराज थे वो दुर्गा जी के उपासक थे, मतलब इनकी इष्ट देवी जो थी वो दुर्गा जी ही थी, कोई विष्णु भगवान के उपासक नहीं थे, दुर्गा के उपासक थे। तो बोले भाई साहब साक्षात हमारी ये तो देवी आ गई, वो भी देवकी के गर्भ से उत्पन्न हुई। मतलब देवकी कितनी महान है कि मेरी आराध्या साक्षात दुर्गा इसके गर्भ से उत्पन्न हो रही है। अब एक तो देख के डर भी लग रहा था, डर के मारे कांपने भी लगा कि भाई साहब ये दुर्गा जी डायरेक्ट आ गई हैं, इनको मारने का प्रयास कर रहा था। हर साल बाकायदे एक दुर्गा देवी को बलि दिलवाता था और जो वो धनुष का एक पूजा करता था, जो शिव जी का धनुष मिला हुआ था, दोनों के लिए यज्ञ करवाता था हर साल, एक धनुष के लिए और एक दुर्गा जी के लिए। तो बोला भाई हर साल तो मैं इनके लिए यज्ञ करता था, वही साक्षात आ गई और आकर के डांट के बोली कि तुम्हें मारने वाला कहीं और जन्म ले चुका है। तो अब कह के अब प्रकट हो गई, बिल्कुल गया चरण पे बिल्कुल गिर पड़ा, लगा रोने, और रो रो के बिल्कुल अपने नयनों से, सॉरी पानी पर रात को हाथ छुओ नहीं, है ना, नैनन को जल सो पग धोए। ये भगवान के लिए देखी कि सुदामा की दीन दशा करुणा करके करुणा निधि रोए। बचपन में कविता था, पढ़ना था नाइन्थ क्लास में। तो वो भी kans भी बिल्कुल चरणों पर गिर करके लगा रोने, रो रो के उनका चरण धूली बिल्कुल वो कर दिया। तो अब वो यहाँ पर परपट में लिख रहे प्रभुपाद जी के जो वैष्णव होते हैं वो स्वाभाविक रूप से कोमल हृदय के होते हैं। लगा रोने की मेरे से बहुत बड़ा गलती हो गया, बहुत बड़ा गलती, और नियम इतना अच्छा बता रहा था कि सब काल के प्रभाव से होना था, इनके कर्मों में यही थी। आ, मेरे जीजा जी, मेरे बहन, आप टेंशन मतलब क्या करें, मैं तो पापी हूँ ही, एक नंबर का दुष्ट आदमी हूँ ही, ऐसे कहने लगा। तो उनको दया आ गई, चलो यार रो रहा है ये। वैष्णव दयालु हृदय के होते हैं, दया आ गई। फिर क्षमा कर दिए उनको। जब बिल्कुल अब रो रहा है, गिड़गिड़ा रहा है, तो तुरंत अरे जल्दी जल्दी इनका हाथ खोलो, बेड़ी ओड़ी खोलो, तुरंत खुलवाया हाथ से बिल्कुल। अरे फिर बोला कि अब आपको इज्जत से विदा करने लगा। तो उस समय वसुदेव जी ये बोल रहे हैं उससे श्लोक, ये क्या श्लोक बोल रहे हैं कि शोक हर्ष भय द्वेष लोभ मोह मदान्विता मिथो घ्नंतम न पश्यन्ति भाव्य भावम पृथक दिशा। जो kans महाराज कुछ नीति के श्लोक सुनाए हैं उसी पे अपना परपट दे रहे हैं आगे वसुदेव जी। तो ये भी बहुत सुंदर नीति बोल रहे हैं।
नीति क्या है कि जो भी हमारे जीवन में शोक, शोक आता है, हर्ष आता है, मोह, मोह आता है, भय आता है, द्वेष आता है, मद आता है, ये क्यों आता है? हम्म? मिथो ग्रंथम न पश्यन्ति भावे भावम पृथक दृशा। ये हमारे जीवन में इसलिए आता है पृथक दृशा, ये शब्द बहुत महत्वपूर्ण है। हम्म? वसुदेव जी बहुत नीति का बात बोल रहे हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ये श्लोक बोल रहे हैं। और कहीं ना कहीं इन परिस्थितियों से हम हमेशा अपने जीवन में जूझते रहते हैं और हमारे भी जीवन में आता है। कई बार किसी को देख करके बिल्कुल खुश हो जाते हैं, भाई साहब मेरा मतलब मार्क्स आ गया बहुत अच्छा, या मेरा आदमी कुछ प्रगति कर रहा है, जिस कंपनी में मैं शेयर में पैसा लगाया था वो कंपनी फल फूल रही है, हर्ष होता है। शोक होता है कभी-कभी कि गलत जगह शेयर लगा दिया था, या कोई भी पिछले जो फैसला ले लिया वो गलत हो गया था, उसके लिए शोक होता है, मतलब भूत के लिए शोक होता है हमें, हर्ष हो रहा है। भय, इस भौतिक जगत में जो भी जन्म लिया है, चींटी से लेकर के ब्रह्मा जी तक, srimad bhagwatam के थर्ड कैंटो में कपिल देव भगवान अपनी माता देवहूति से बता रहे हैं कि भय रहेगा ही रहेगा जिनने जन्म ले लिया है। कभी हो ही नहीं सकता कोई भय मुक्त हो जाए, चाहे कोई बड़े से बड़े कोई पोस्ट पे, भले मोदी जी हों, प्रधानमंत्री हों, भय लगता होगा कि अगला जो शासन आने वाला है मेरा सत्ता आएगा कि नहीं, मैं कुर्सी पे रहूँगा कि नहीं रहूँगा, 2024 में जो चुनाव आने वाला है जो भी है। तो इसमें कपिल देव भगवान दो श्लोक बिल्कुल खुल के बोल रहे हैं भागवत में कि भय से मुक्त नहीं होता कोई भी जीव। भगवान के जब तक चरण कमलों का शरण नहीं लेगा तब तो अभय चरणारविंद भगवान के चरण कमलों कहते हैं। तो भय, द्वेष, ये मेरे से ज्यादा प्रगति क्यों कर रहा है, इसका घर मेरे से बड़ा क्यों है, ये कई मायने में हम लोग का द्वेष होता है। ये भक्ति में आगे बढ़ रहा है क्यों, इससे भी द्वेष हो जाता है कई बार। जबकि कुंती महारानी अपने प्रार्थनाओं में कह रही हैं, निंदंती, कि जो दूसरे के भक्ति में प्रगति को देख करके उसका अगर वो खुश हो जाए तो भी भक्ति में आगे बढ़ जाता है, उसका भक्ति का फल उसको भी मिल जाता है। मतलब आप अगर कोई भक्ति कर रहे हैं, बहुत अच्छे से माला कर रहे हैं, जप कर रहे हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे, और कोई व्यक्ति अगर आपकी तारीफ कर दिया कि कितना अच्छा प्रभु जी, मतलब ऐसा नहीं आप ही को करने के लिए किसी से कि प्रभु जी बहुत अच्छा जप करते हैं, बहुत अच्छा माला करते हैं, या बहुत अच्छा भागवत पढ़ते हैं, या बहुत अच्छा भगवान का दर्शन करते हैं, या श्रृंगार करते हैं, जो भी, तो उनको जो वो कार्य करने का फल मिलेगा इसको भी मिल जाएगा।
ये उन, उनमें आता है, हमारे मंदिर में भी चल रहा है पृथु महाराज, पृथु महाराज का, कि जो दूसरे के किए हुए भक्ति का वो करता है, बड़ाई वो करता है, निंदंती कि उसको आ, मतलब आ, कि हाँ बहुत अच्छा हो रहा है, बहुत अनु, अनुमोदन करता है, अनुमोदन करने वालों को भी उसके भक्ति का फल मिल जाता है। कितना आसान है, लेकिन हम लोग द्वेष करते हैं कई बार, मैं तो एटलीस्ट करता ही हूँ। खैर, ये भक्ति में आगे बढ़ना है, सब कुछ इनको मिल रहा है, मेरे को नहीं मिल रहा है, मेरे में क्या कमी है, पढ़ा लिखा तो मैं भी हूँ, ऐसे हो जाता है। <laughs> इतने भी हम बुरे नहीं हैं, लग जाता है कुछ भी है। हम कितना भी वैष्णव भजन गा ले, मम आमी कंगाल और विषयी दुर्जन सदा पापे रत किछु नहीं मोरा गुण, लेकिन व्यक्तिगत जीवन में लगता है इतना ही बुरे नहीं है, कुछ तो गुण है ही। हाँ, इसको मानना कि किछु नहीं मोरा गुण, इसके लिए बहुत बुद्धि चाहिए, बहुत ज्ञान चाहिए, बहुत भक्ति चाहिए। अपने आप को इतना विषयी दुर्जन सदा पापे रहते काम रहते, इसको मानने के लिए ये भी आसान नहीं है। लोभ ये तो खैर रहता ही है, बोलना ही नहीं है। मद, कुछ भी, कुछ भी छोटा भी चीज किसी बद्ध जीव के पास, प्रभुपाद भागवतम में लिख रहे हैं फोर्थ कैंटो में कि एक भिखारी भी अगर उसके पास कुछ पैसा हो तो उसका गर्व करने लगता है, कुछ सिक्कों का भी गर्व करने लगता है वो। मतलब कोई भी बद्ध जीव के पास कुछ भी हो जाए उसी का हम गर्व करने लगते हैं। तो मद तो भरा ही रहता है, मदान्वित। तो ये क्यों होता है? मिथो घ्नंतम न पश्यन्ति भावे भावम पृथक दृशा। इसको और अच्छे से समझाते हुए srimad bhagwatam के बार ग्यारहवें स्कंद में एक कवि योगेंद्र हैं, निमि महाराज से बता रहे हैं कि ये क्यों होता है हमारे जीवन में। भयम ग्यारह दो सैंतीस, भयम द्वितीयाभिनिवेशय स्यात् ईसाप पते तस्य विपर्दयो स्मृति तन्मायया तो बुधवा भजेतम भक्तैक एष गुरुदेवतात्मा। इस श्लोक में बता रहे हैं, पांच तत्वों का एक श्लोक में विवेचना किए हैं हाँ, नौ योगेंद्र निमि महाराज से। ये भय क्यों आता है जीवन में, ये शोक, ये सब जो विकार बताए गए हैं, ये क्यों आता है जीवन में हमारे? भयम द्वितीया अभिनिवेशय स्यात्, जब हम द्वितीय द्वितीय अभिनिवेश में चले जाते हैं, अर्थात भगवान को छोड़ करके द्वितीय निवेश मतलब जीव कृष्णदास ये विश्वास कर ले तो आर दुख नहीं, भगवान से अलग होकर के कुछ भी अपने आप को सोचना ये द्वितीय अभिनिवेश है। मैं लड़का हूँ या मैं लड़की हूँ, मैं रोहिणी का हूँ, मैं बहादुरगढ़ का हूँ, मैं ब्रह्मचारी हूँ, मैं गृहस्थ हूँ, मैं जो भी हूँ, पढ़ा लिखा हूँ, अनपढ़ हूँ, गोरा हूँ, काला हूँ, एक जो हमारा जो भी स्वरूप है भगवान के धाम में, जो भी जीवन स्वरूप है, कृष्णेर नित्य दास। तो कृष्ण के नित्य दासता के अलावा जो भी हम अपने आप को सोचते हैं, ये सब द्वितीय अभिनिवेश है। और ये क्या है? ईसाद उपेतस्य विपर्दयो स्मृति। ये क्यों होता है भैया? तो ये ईस जो हमारे भगवान हैं, ईस उपेतस्य, उनको उपेक्षा करने के बाद विपर्दयो स्मृति, ये हमारी जब स्मृति विपरीत हो जाती है उसके चलते होता है। कोई भी जीव जब इस भौतिक जगत में आता है तो एक तो प्रत्यक्षात्मिका प्रत्यक्षात्मिका शक्ति जिसके चलते हम आते हैं, और दूसरा अवरणात्मिका शक्ति, एक आवरण बन जाता है। हम अपने आप को भगवान से अलग समझने लगते हैं, बूझने लगते हैं। और ये क्यों होता है? विपर्दयो स्मृति, स्मृति हमारी विपरीत हो जाती है इससे कि हम अपने आप को भी भोक्ता समझ लगते हैं। क्यों? जो पांच तरह का जो आवरण, विशेष रूप से मोह, महामोह, तमस, तमिश्र और अंधतामिश्र, ये जो ब्रह्मा जी ने बना रखा है, इसके चलते होता है ये। और ये क्यों? तन्माया, तो आपके माया के चलते, जो भगवान की माया है इसके चलते हमारी स्मृति विपरीत हो जाती है। उपाय क्या है? बुध बुध आ भजे, तो जो बुद्धिमान है वो क्या करेगा? भजन करेगा। भक्त का ऐसा गुरुदेवतात्मा, भक्ति करेगा इस ईस का, भगवान का, और गुरु देवतात्मा गुरु के निरीक्षण में रह के। तो अगर गुरु के निरीक्षण में रह करके हम भगवान का उपासना करते हैं तो धीरे धीरे जो हमारा द्वितीय अभिनिवेश है उससे प्रथम अभिनिवेश में चले आएंगे, मतलब अपनी मूल स्थिति में हम वापस आ जाएंगे। और तब जो भी जीवन में ये है शोक, हर्ष, भय, द्वेष, लोभ, मोह, मदान्विता, ये खत्म हो जाएगा जीवन से। ये क्यों होता है? पृथक दृशा। किसी भी चीज को जब हम भगवान से पृथक देखते हैं तब ये होता है। जैसे कई सारे उदाहरण आया, ज्यों आकाशवाणी हुई कि इसी देवकी का आठवां गर्भ आपका काल बनेगा, यही हुई थी ना, आकाशवाणी ने बोला था। उसी समय महाराज kans तुरंत तलवार लिए एक हाथ में, लगाम छोड़ करके एक हाथ में बाल पकड़े और गर्दन काटने को लग गए।
क्या है ये? कर्ता हम इति मन्यते। अब देखिए ऐसे कई सारे उदाहरण आते हैं। प्रभुपाद जी ने परपट में विशेष रूप से भक्ति का और भक्त का चर्चा किया है कि एक भक्त का क्या दृष्टिकोण होता है इस परिस्थिति में। जैसे एक दो उदाहरण दीजिए आप लोग, भक्त के जीवन में कोई परिस्थिति आया हो। एक सबसे अच्छा उदाहरण मेरे को लग रहा था अमरीश महाराज जी का। जब दुर्वासा मुनि आए थे और नहा धो करके आए, पता जब उनको चल गया कि वो इसने पारण कर लिया, तो तुरंत गुस्सा होने लगे, तुम्हें, तुम्हें तो भक्ति का बिल्कुल भाव भी टच नहीं किया होगा, दुष्ट कहीं का, बिना मुझे खिलाए खा लिए और अपने आप को भक्त समझता है। लगे गाली देने, इधर उधर की बात करने, और तुरंत अपने बाल उखाड़ करके कृत्या उत्पन्न किए, एक राक्षसी उत्पन्न किए, और बिल्कुल राक्षसी जाने लगी मारने के लिए, अभी तुम्हें दंड चखाता हूं, मारता हूं मैं। छोटा सा बात था बिल्कुल, अब कतई मारने ही लगे। और वो अमरीश महाराज, भागवतम के नौम स्कंद आप लोग सुन चुके होंगे, हाथ जोड़ करके खड़ा हो गया कि ठीक है, गलती की हूँ जो ठाकुर जी, Krishna की इच्छा जो भाग्य में होना होगा, दंडी देना ठीक है। भगवान दंड देने स्वीकार करने को तैयार थे, हाथ जोड़कर खड़े हो गए, कोई वो नहीं किए। अभी तो आठवां गर्भ कब, मतलब कब आएगा पता नहीं, आठवां बच्चा जन्म लेगा कि नहीं। वो सत्रह अभी तक सोलह पत्नियां हो चुकी थी, सोलह पत्नियों को एक भी बेटा नहीं हुआ था, आ? है कि नहीं। वसुदेव जी के और भाई थे, आठ दस भाई और थे, उनके भी किसी पत्नी से कई कई शादी कर लिए, कोई पत्नी नहीं हुआ था। और पता नहीं होगा कि नहीं होगा, इसको बेटा पहले ही मारने गर्दन काटने चल दिया kans ने। ये क्या है? पृथक दृशा। यही वसुदेव जी बोल रहे हैं महाराज kans, दृष्टिकोण आपकी पृथक पृथक दृशा, मतलब हर परिस्थिति में अगर भगवान को नहीं देखेंगे तो तुरंत चीजों को अपने ऊपर लेकर के उसको करने का प्रयास करते हैं। और, और कैसे भगवान ने उनकी रक्षा की। या और भी कई सारे उदाहरण हैं। एक सातवें स्कंद में आता है प्रहलाद महाराज का उदाहरण, कितना ज्यादा उनके पिताजी ने मारने का प्रयास किया प्रहलाद महाराज को, अलग अलग तरीके से, हाथी के नीचे कुचलवा के, सांप लोगों के बीच में डलवा देते थे, पहाड़ से फेंकवा देते थे, भाला मरवाते थे, बिल्कुल क्या क्या नहीं कर, करवा दिया, विष पिला दिए। हर परिस्थिति में वो परिस्थिति को Krishna के रिलेट में देखते थे प्रहलाद महाराज, है कि नहीं। तो ये दृष्टिकोण भगवान का होना चाहिए। और, और एक आध उदाहरण बताइए भागवतम से आप लोग।
हाँ, वेरी नाइस, वेरी गुड। छठवां स्कंद में माता पार्वती कैसे चित्रकेतु महाराज को श्राप दे देती हैं कि तुम्हारा जो ये कार्य है ये, ये देवताओं के जैसा नहीं है, ये असुरों के जैसा है, तो जाओ तुम असुर योनि में चले जाओ। तो बहुत सुंदर वहां पर शिव जी कमेंट मारते हुए माता पार्वती जी को बोल रहे हैं, नारायण परा सर्वे न कुतश्चन बिभ्यति, स्वर्ग अपवर्ग मर्तेषु अपितुल्य अर्थदर्शिना, नरकेशु स्वर्ग अपवर्ग अपि नरकेशु अपितुल्य अर्थदर्शिना, कि जो नारायण परा होते हैं, जो पूर्ण रूप से भगवान पे आश्रित भक्त होते हैं, व्यक्ति होते हैं, न कुतश्चन बिभ्यति, हम्म, किसी भी परिस्थिति में, किसी भी काल में और किसी भी स्थान पे बिभ्यति, डर नहीं होता है। जो श्लोक में बोला गया है शोक हर्ष भय द्वेष लोभ मोह मद, ये सब नहीं होता है भक्तों के जीवन में। न कुतश्चन बिभ्यति, स्वर्ग चाहे स्वर्ग में चले जाएं, अपवर्ग हम्म, भगवत धाम चले जाएं, स्वर्ग अपवर्ग नरके सु चाहे नरक में चले जाएं, अपि तुल्य अर्थदर्शिना, एक दृष्टिकोण होती है कि जहां जाएंगे वहां भगवान का भजन करेंगे। एक कोई मैं प्रसंग सुन रहा था राधा गोविंद महाराज का, तो बता रहे थे क्या डर है, अब यहाँ है भगवान का कथा सुनना है, अगर मान लीजिए मरने के बाद जहाँ भी जाएंगे वहाँ जाके भगवान का कथा सुनेंगे तो क्या डर है, क्या डर होना चाहिए जीवन में। जहाँ भी भगवान जिस परिस्थिति में डाल दें भगवान का कथा सुनेंगे, तो भक्त कोई डर नहीं होना चाहिए। मतलब बहुत कन्विक्शन से बोल रहे थे, ऐसा कन्विक्शन भक्तों के हृदय में होना चाहिए। और ये भक्ति का प्रभाव है, भक्ति के प्रभाव से। तो क्यों, क्या दृष्टिकोण होना चाहिए? प्रभुपाद जी इसमें लिख रहे हैं परपट में, कर्माणि निर्दहति किंतु च भक्ति भाजा। ब्रह्म संहिता में ब्रह्मा जी बोल रहे हैं, ये भक्त का कोई भी जैसे जब जीवन में कष्ट आता है तो ये, ये दृष्टिकोण होना चाहिए। यस इंद्र गोप मथवेंद्र महोत्सव कर्म बंधानुरूप फल भाजन मातनोति कर्माणु निर्दहति किंतु च भक्ति भाजा गोविंद आदि पुरुषम तम हम भजामि। क्या बोल रहे हैं? यस इंद्र गोप मथवेंद्र महोत्सव कर्म। ये एक इंद्रगोप बहुत छोटा कीड़ा होता है, एक इंद्रगोप नामक कीड़े से लेकर के ब्रह्मा जी तक हम्म, बंधानु अनुरूप फल भाजन मातनोति, उनके उनके कर्मों के अनुसार भगवान उनको फल देते हैं।
जैसी करनी वैसा फल, आज नहीं तो निश्चित कल, एक कहावत है ना। तो इसमें वही कह रहे हैं कि बंधा अनुरूप फल भाजन मातनोति, कि अपने अपने स्वकर्मों कर्मों के अनुसार हम सब बंधे हुए हैं फल भोगने के लिए। भगवान सबको कर्म किए वैसा फल देंगे ही देंगे। लेकिन ब्रह्मा जी के हृदय का उद्गार है, देखिए, कर्माणि निर्दहति किंतु च भक्ति भाजा। सबके लिए एक नियम है, लेकिन जो भक्ति में लगे रहते हैं ना, उनके लिए कर्मानु निर्दहति, उनके कर्म फलों को भगवान वो कर देते हैं, नलीफाई कर देते हैं। हालांकि देखिए भगवान का ही नियम बनाया हुआ है कि जो जैसा करेगा उसको वैसा फल देना है, लेकिन जो भक्ति करने लगते हैं एक बार, उनकी जो डायरी होती है वो यमराज जी के पास से हट के भगवान के हाथ में चले जाता है और उसके कर्मों के फल में भगवान ऊपर नीचे कर देते हैं अपने अनुसार। हाँ, स्पष्ट रूप से ब्रह्म संहिता में ब्रह्मा जी कह रहे हैं, कर्मानुनिर्दहति किंतु च भक्ति भाजाम, जो भक्ति में लगे रहते हैं उनके कर्मों को भगवान निर्दहति वो कर देते हैं, नलीफाई कर देते हैं। वैसे गोविंद आदि पुरुषम तम हम भजामी, वैसे गोविंद को मैं भजन कर रहा हूँ। तो देखिए ये दृष्टिकोण होना चाहिए कि जो भी मेरे जीवन में आ रहा है मेरे कर्मों के चलते आ रहा है, कुछ मैं ऐसा कर्म किया हूँगा जिसके चलते आ रहा है, और निश्चित रूप से जो भी भगवान दे रहे हैं वो कम करके दे रहे हैं। एक बार मेरी बात हो रही थी भक्ति आश्रय, भक्ति आश्रय वैष्णव महाराज जी से, तो महाराज बता रहे थे, देखो मैं पूछा कि महाराज कैसे जीवन भर आप टिके रह गए ब्रह्मचारी आश्रम में, संन्यास भी लिए है, आगे भी आपका टिकने का ही मन है, तो कैसे ऐसा हुआ, कैसे हम कर सकते हैं? तो महाराज बता रहे थे, देखो कई परिस्थिति आई, महाराज बता रहे थे कि एक बार मुझे मंदिर से निकाल दिया गया, हाँ, तो मैं गोवर्धन में जाके कुछ दिन रहा, मंदिर बोल दिया गया घुसना नहीं है आपको। कई परिस्थिति आई, लेकिन कोई भी जीवन में कष्ट आए तो ये दृष्टिकोण होना चाहिए, देखो हम तो इस, इसके लायक भी नहीं जितना मुझे सम्मान मिल रहा है, हम तो इससे भी ज़्यादा पिटाने लायक थे, वो तो भगवान कृपा करके कम कष्ट दे रहे हैं, कृपा करके कम कष्ट दे रहे हैं, तो जो भी अब जहाँ भी ठाकुर जी को रखना है रखेंगे। अभी तीन चार दिन पहले गोवर्धन कैंप गया हुआ था हम लोग का, यूथ फोरम का, तो उसमें एक लेक्चर चल रहा था, तो एक नागा साधु थे, ये लेक्चर प्रभुपाद जी के शिष्य कौन प्रभु जी के वो थे हमारे सार्वधिक प्रभु जी लेक्चर दे रहे थे, तो नागा, मैं ट्रांसलेट कर रहा था पीछे बैठ करके, तो वो नागा जो बाबा थे आए, बोले कि अंग्रेज क्या बोल रहा है ये, तो मैं बोला बैठ के सुनो, तो वो सुनने लगे, तो वो बोल रहे थे, मैं ट्रांसलेट कर रहा था, तो फिर मैं उनसे पूछा बाद में कि आप कहाँ रहते हो? बोला कहाँ रहते हो क्या, हर जगह रहता हूँ। तो मैं बोला फिर भी कहीं के तो रहने वाले होगे। तो बोला तो बचपन में वो घर छोड़ दिया। बोले कहाँ खाते हो? तो बड़ा कॉन्फिडेंस वो व्यक्ति बोला कि जिसने चोंच दिया वो दाना डालेगा। मैं बोला फिर भी कहीं तो खाते पीते होगे, कहाँ कहीं रहते होगे। और कहीं सो जाता हूँ, इतने लोग सो रहे हैं, इतने लोग जिंदा हैं, तो मैं मरूंगा कैसे, कोई ना कोई खिला ही देगा। मैं बोला फिर भी कहीं तो ठिकाना होगा, कोई मठ वठ होगा जहाँ रहते होगे। मतलब पच्चीस साल से ऐसे घूम रहा हूँ, पूरा भारत घूम लिया हूँ और एक भी दिन भूखे नहीं सोया हूँ। बोला बाहर का व्यक्ति हो, नागा व्यक्ति था, पूरा भभूत वभूत लगा के मिट्टी उट्टी लपेटा, तो उसको इतना विश्वास था कि भगवान ने अगर पेट दिया है, मुंह दिया है, तो उसमें भोजन जरूर डालेंगे। पच्चीस साल हो गया पूरा भारत घूमते हुए और आज तक एक भी दिन भूखा नहीं सोया। यही बात इसमें है कि ये हमारा भगवान पर भरोसा होना चाहिए। कर्मानुनिर्दहति किंतु च भक्ति भाजाम, कि जो भी कष्ट आ रहे हैं जीवन में, जो ब्रह्मा जी अपने प्रार्थनाओं में कह रहे हैं भागवतम दसम स्कंद चौदह अध्याय में, तत्ते अनुकंपा सुसुमीक्षमाणो भुंजान एवात्म कृतम विपाकम हृदवाक वपुर्भि विद्धा नमस्ते जीवेत मुक्ति पदे सदाय भात। प्रभुपाद जी इसमें कोट किए हैं ये श्लोक अपने परपट में। ये दृष्टिकोण भक्त का क्या दृष्टिकोण होना चाहिए परिस्थितियों में, या कैसे इन जो जीवन में हमारे आता है शोक, हर्ष, भय, लोभ, मोह, इसे कैसे हम ऊपर उठ सकते हैं, इसके लिए प्रभुपाद जी ये बहुत सुंदर कैप्सूल दे रहे हैं, ये बहुत सुंदर उपाय बता रहे हैं जो ब्रह्मा जी प्रार्थना किए हैं, हम अपने जीवन में उतारना चाहिए। एक बार हम लोग का जब भक्ति शास्त्री क्लास चल रहा था तो इस श्लोक पे लगभग पैंतालीस मिनट तक कौन बंसी बदन, बंसी बदन प्रभु जी बोले थे कि ब्रह्मचारियों को विशेष रूप से तो अपने जीवन में इसको पालन करना ही चाहिए। तत्ते अनुकंपा सुसुमीक्षमाणो, कि भगवान के अनुकंपा का, कृपा का हर परिस्थिति में हमें इंतजार करते रहना है कि ठीक है भगवान के आश्रय में रह रहा हूँ, एक न एक दिन ठाकुर जी जरूर कृपा करेंगे। तत्ते अनुकंपा सुसुमीक्षमाणो, और उसके साथ भुंजान एवं आत्मकृतम विपाकम, एव आत्मा, आत्मा मतलब खुद से जो भी विपाकम, विपाक मतलब बुरे कर्म किए हैं उनको भोगते रहना है। देखिए जो भी जीवन में परिस्थिति आता है निश्चित रूप से इतना तो मान लेना चाहिए कि हमारे अपने कर्मों के चलते आता है कि नहीं। कभी किसी जीव का हम कुछ किए होंगे तो इस जीवन में उसको हम भोग रहे हैं, झेल रहे हैं।
तो देखिए वो पीछे हम इतिहास में जा करके वो पिछले कर्म को तो बदल सकते नहीं है, है? और अब कर दिए हैं तो आएगा ही आएगा वो। कर्मों का जो साइकिल है, प्रारब्धम फलम पापम कूटम बीजम फलन मुखम, ये जो चार स्टेज होते हैं कर्मों को तो आएगा ही आएगा। तो ब्रह्मा जी क्या कह रहे हैं कि भुंजान एवं आत्मकृतम विपाकम, कि जो भी जीवन में कष्ट आए उसको सहते रहना चाहिए, ये सोच के कि मेरे अपने द्वारा किए गए ये कार्यों का फल मुझे मिल रहा है और ये निश्चित है कि भगवान उसको कम करके दे रहे हैं। मुझे तो इतना इससे ज़्यादा पिटाना चाहिए था, मुझे तो इससे ज़्यादा कष्ट भोगना चाहिए था, वो तो भगवान कृपा करके, ठाकुर जी मेरे पे कृपा करके कम कष्ट दे रहे हैं, नहीं तो मैं इससे भी ज़्यादा का लायक था, इतना बड़ा मैं दुष्ट हूँ, इतना मैं कार्य कर चुका हूँ। तो भुंजान उसको भोगते रहना एवात्मकृतम विपाकम, और ऐसे भी भोगना ही है, मतलब अगर नहीं भी अगर भगवान को दृष्टिकोण में रखेंगे तो भी कोई क्या ही कर सकता है। तो भक्त का क्या दृष्टिकोण होता है कि इसको भोगते हुए क्या दृष्टिकोण होना चाहिए, वो महत्वपूर्ण बात ब्रह्मा जी कह रहे हैं इस श्लोक में। और जो अगर ये दृष्टिकोण अगर अपना लेगा, जीवेत यो मुक्ति पदे सदाय भाग, उसका भक्ति के ऊपर, उसका मुक्ति के ऊपर अधिकार हो जाता है। दाय भाग, जैसे कि इस श्लोक के परपट में प्रभुपाद लिख रहे हैं भागवतम में, कोई अगर पुत्र है, कोई बेटा है किसी का, तो जो भी बाप की संपत्ति होती है, पिता की संपत्ति होता है, जीने मात्र से उस बेटे का अधिकार हो जाता है उस संपत्ति पे। आ? सरकार भी दिलवा देती है उसको कि हाँ उसी का होना चाहिए। तो वैसे अगर इस श्लोक को अगर हम अपने जीवन में उतारेंगे तो भक्ति पे अधिकार हो जाता है, मुक्ति पे अधिकार हो जाता है उस भक्त का। क्या करना है? हृदवाग बपुर भी विदधा नमस्ते, कि जो भी कष्ट आए उसको सहते रहना है और हृदय से, वाक, वाणी से और शरीर से भगवान को नमस्कार करते रहना है और उम्मीद रखना है कि एक ना एक दिन ठाकुर जी जरूर कृपा करेंगे। भगवान के शरण में आया हूं, भगवान जरूर कृपा करेंगे। और तब तक के लिए जो भी कष्ट आ रहा है उसको सहते रहें और अपने हृदय से भगवान को धन्यवाद करते रहें, अपने वाणी से भगवान का गुणगान करते रहें और अपने कर्मों से भगवान का सेवा करते रहें और जो भी अपने कर्मों के साथ अनुसार कष्ट आए उसको झेलते रहें।
हाँ? प्रभुपाद जी विशेष रूप से इन दोनों श्लोकों को उद्धृत की है अपने परपट में, बहुत सुंदर बिल्कुल परपट दी थी। ये एक्चुअली संबंध ज्ञान को क्लियर करने वाला ये श्लोक है। हमारे आचार्य हैं भक्तिविनोद ठाकुर जी, उन्होंने एक टीका दिया है भागवतम पे, उसमें पूरे भागवतम को तीन भागों में बांटा है, संबंध ज्ञान, अभिधेय ज्ञान, प्रयोजन ज्ञान। पूरे अठारह हजार श्लोक में कौन सा श्लोक संबंध ज्ञान को, कौन सा विधेय और कौन से प्रयोजन ज्ञान को बताता है, ऐसा बताया। तो बहुत सुंदर ये संबंध ज्ञान को क्लियर करने वाला श्लोक है और इस पे बहुत सुंदर टीका दी है प्रभुपाद। और हर परिस्थिति में ये होना, होना चाहिए। एक प्रभुपाद जी का लीलामृत अगर हम पढ़ेंगे तो उसमें आता है कि प्रभुपाद जी के जो माता जी थी, मम्मी, वो उनको बोला करती थी कि अगर दस हाथ वाले देने पे आ जाए तो दो हाथ वाला कितना ले पाएगा, है? और अगर दस हाथ वाला छीनने पे आ जाए तो दो हाथ वाला कितना रोक लेगा, कितना बचा लेगा। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ये जीवन में जो भी परिस्थिति है तो ठीक है, अपना प्रयास करके कृष्ण पे निर्भर रहें। हर चीज़ को अगर कृष्ण से अनुकूल देखेंगे, कृष्ण को सेंटर में रख के देखेंगे तो बहुत ज़्यादा हर्ष, शोक, लोभ, मोह नहीं होगा जीवन में। जो भी है ठीक है, मैं प्रयास कर रहा हूँ, देना है कृष्ण को देना है, ठाकुर जी को देना है, और जो लेना है उनको ले लेना है। अगर वो लेने पे आ जाएं दस हाथ से तो हम कितना बचा लेंगे, बचा लेंगे। और वो अगर खूब देने पे आ जाएं तो हम कितना, वो दो हाथ से हम उतना संभाल भी नहीं सकते जितना कृष्ण दे सकते हैं हमें, है कि नहीं। तो प्रभुपाद जी की मम्मी बहुत अच्छा प्रभुपाद जी को समझाया करती थी, हमें भी अपने जीवन में ये अपनाना चाहिए। प्रभुपाद जी परपट में अपने एक श्लोक में उसमें बोलते हैं लेक्चर में कि मारे कृष्ण राखे के और राखे कृष्ण मारे के, कि कृष्ण को अगर राखना होगा तो कोई नहीं मार सकता, और अगर कृष्ण को मारना होगा तो कोई नहीं बचा सकता। जब रावण को मारने चले थे राम जी तो पाता, माता पार्वती बोली कि अरे शिव जी से कि आपका भक्त जाइए रक्षा करिए। बोले नहीं माता, नहीं माता तो नहीं, बोले नहीं देवी, भगवान मारने जा रहे मैं नहीं बचा सकता। है कि भगवान अगर मारना चाहे हिरण्यकश्यपु को, कितना ज्यादा वरदान ले रखे थे, यहाँ नहीं मरूं वहां नहीं मरूं, इससे नहीं मरूं उससे नहीं मरूं, फिर भी कुछ ना कुछ करके भगवान ने मार दिया ना। इतना ज्यादा दिमाग अपना लगा करके, कितना भी बुद्धि लगा ले, अगर भगवान को जो करना है करेंगे ही करेंगे, रोक नहीं सकते हम। तो ये एक भक्त का दृष्टिकोण होना चाहिए, हर परिस्थिति में कृष्ण से रिलेट करके चीजों को देखे कि जो भी मेरे जीवन में कष्ट आ रहा है निश्चित रूप से ठाकुर जी ने इसको सेंशन कर रखा है। और जब भगवान ने सेंशन कर रखा है, जब भगवान चाहते कि आए, तो मैं क्यों इसका विरोध करूं?
भगवान साफ साफ बोल रहे हैं भगवत गीता पांचवें अध्याय के उनतीसवें नंबर श्लोक में कि सुहृदम सर्वभूतानाम ज्ञात्वा माम शांति मिच्छति, कि सबका मैं सुहृद हूं, सबका मैं परम मित्र हूं, सबको प्रेम करने वाला हूं। भगवत गीता में स्पष्ट रूप से भगवान बोल रहे हैं कि अहम बीज प्रदत्त पिता सर्वयोनि सुकौन्तेय, कि सारे सारे मेरे बेटे हैं। पहली बात मेरे बेटे हैं, और दूसरी बात मैं सारे बेटों से प्रेम करता हूं। हाँ? एक घर में हम देखें नॉर्मल पिता का क्या कभी चाहता है कि मेरे पुत्र को कुछ बुरा हो, हाँ? इसका पैर टूट जाए, हाथ टूट जाए, बुखार आ जाए, कभी चाहता है? पूरा अपना शक्ति लगा करके माता पिता पुत्र की रक्षा करना चाहते हैं, चाहते हैं कि नहीं? वो अलग बात है, हो जाता है कुछ, लेकिन चाहते तो है ना। वैसे अगर भगवान रक्षा करना चाहेंगे तो क्या कर नहीं सकते हैं? स्पष्ट रूप से जब ध्रुव माता, ध्रुव महाराज गए अपनी माता के पास, सुनीति के पास, और बोले कि सुरुचि ने ऐसा कर दिया है, तो सुनीति माता बोलनी कि देखो बेटा, जितना मैं तुमसे प्रेम करती हूं या जितना मेरे जैसे लाखों माएँ मिल करके प्रेम करेंगी ना, उससे लाखों गुना ज्यादा भगवान प्रेम करते हैं हर जीव से। भागवतम के फोर्थ कैंटो में आप पढ़ सकते हैं। सुनीति माता उनको बोल रही है ध्रुव महाराज को, तो इसीलिए तुम उन्हीं के शरण में जाओ। तो अगर हम भक्ति में आ गए हैं, भक्ति करने का प्रयास कर रहे हैं, तो हर परिस्थिति में हमें निर्भर रहना, निर्भय रहना चाहिए। और निर्भर, निर्भय कैसे रहेंगे? जब भगवान पे निर्भर रहेंगे तो, कि जो भी भगवान दे रहे हैं, जब भगवान ने सेंशन कर दिया, उनको मेरा अच्छा बुरा पता है, वो मेरे से प्रेम करते हैं, दुनिया में सबसे ज़्यादा वो मेरे से प्रेम करते हैं, और अगर वो चाह रहे हैं कि ये हो तो मैं स्वीकार कर रहा हूँ, ठीक है, जैसा ठाकुर जी का इच्छा। मैं दो तीन लेक्चर से मैं सुना हूँ, राधा गोविंद महाराज जी का मैं प्रवचन सुनता हूँ, उसमें बता रहे हैं कि अपने कर्मों के अनुसार मैं कल बीमार पड़ गया था। आप लोग भी सुनेंगे ऐसे, अब जरूर कहते हैं अपने कर्मों के अनुसार। तो ये हमें दृष्टिकोण रखना चाहिए कि जो भी कष्ट आ रहा है मेरे कर्मों के चलते आ रहा है। अगर ऐसा दृष्टिकोण रखेंगे तब जाके ब्रह्मभूत प्रसन्न आत्मा न सोचती न कांक्षति समः सर्वेषु भूतेषु मद भक्ति लभते पराम, भगवान के भक्ति को प्राप्त करने का अधिकारी बन जाएंगे। जब दृष्टिकोण अहम ममेति मम मेति, मेति से ऊपर उठेगा तो तब जाके जीवन से शोक हर्ष भय द्वेष लोभ मोह मद दूर हो पाएगा। जो हमारा पृथक दृष्टि जो हो रखा है, हम अपने को भगवान से अलग होके देख रहे हैं, ये दृष्टिकोण जब हटेगा, भगवान से संबंधित होके देखेंगे तो जीवन से ये सब सारे विकार दूर होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय।
किसी कोई टीका टिप्पणी कुछ करेक्शन हो तो दे सकते हैं, मुझे यही समझ में आया। जी प्रभु जी,
मैं एक चीज़ क्लैरिफाई करना चाह रहा था।
जी प्रभु जी।
प्रभुपाद जी ने जो अपने वो दिए हैं, जैसे आप बता रहे थे टीका प्रभुपाद जी अपनी टीका देते हैं, अपने बहुत बड़ा प्रमोटर थे, उसमें एक क्लैरिफाई करना चाह रहा था। Prabhupada has given in the purports your commentaries. Commentaries are only to make Vaishnava better.
अच्छा, पर पर
Purpose is purports equivalent meaning is bhavarth.
भावार्थ,
Yes, Prabhupada has said himself in his lectures, these are my emotional ecstasies.
हाँ भावार्थ, भावार्थ में दिए हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है।
आप वैष्णव।
प्रभु जी ने बताया कि जैसे टीका जो है आचार्य लोग देते हैं, प्रभुपाद ने भावार्थ दिया है, तो जो ये प्रभुपाद का पर्सनल एक्सटेसी है तो ये भावार्थ में प्रभुपाद जी ने बताया है ना प्रभु जी। हाँ, तो प्रभुपाद जी ने अपने मतलब जो श्लोक का पीछे से प्रभुपाद अपना वो टीका तो नहीं बोल सकता, बार बार टीका निकल रहा है, मतलब अपना अपना उसका तात्पर्य, तो तात्पर्य प्रभुपाद जी अपना दिए हैं। ठीक है, thank you प्रभु जी। श्रील प्रभुपाद की जय। गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल, हरे कृष्णा।
ये संबंध है प्रभु की।
श्रील प्रभुपाद की जय।
अच्छी बात बताया।